मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना जैसा संकट नहीं आया होता, तो शायद जीवन क्या है, जीवन क्यों है, जीवन कैसा है, हमें शायद ये याद ही नहीं आता। कई लोग इसी वजह से मानसिक तनावों में जीते रहे हैं, तो दूसरी और लोगों ने मुझे ये भी शेर किया है, कि कैसे लोकडाउन के दोरान, खुशियों के छोटे-छोटे पहलू भी उन्होंने जीवन में री-डिस्कवर किये हैं, कई लोगों ने मुझे परमपारिक इंडोर गेम्स खेलने और पूरे परिवार के साथ उसका आनन लेने के अनुभव वेज़े हैं, साथियों हमारे देश में पारमपारी खेलों की बहुत सम्रुद्ध विरासत रही है, जैसे आपने खेल का नाम सुना होगा, पचीसी यह खेल तमिनाडु में, पल्नान नुंगली, करणाटक में, अली गुली मने और आंद पुदेश में वामन गुंटलू के नाम से खेला जाता है, यह एक प्रकार का स्ट्रेटेजी गेम है, जिसमें एक बौर का उप्योग किया जाता है, इसमें कई खांचे होते है जिन में मौझूद गोली या बीच को खिलाडियों को पकड़ना होता है, कहा जाता है कि यह गेम दक्षिन भारत से दक्षिन पूर्वे एशिया और फिर दुनिया में फैला है, सात्यों, आज हर बच्चा साम सीडी के खेल के बारे में जानता है, लेकिन क्या आपको पता है कि यह भी एक भारतिय पारमपारी गेम का ही रूप है, जिसे मोक्सपाटम या परमपदम कहा जाता है, हमारी यहां का एक और पारमपारी गेम रहा है, गुट्टा, बड़े भी गुट्टे खेलते हैं, और बच्चे भी, बस एक ही साइज के पांच छोटे पत्तर उठाएं और आप गुट्टे खेलने के लिए त्यार एक पत्तर हवा में उछा लिए, और जब तक वो पत्तर हवा में हो, आपको जमीन पर रखे बागे पत्तर उठाने रहोते हैं, आम तोर पर हमारे यहां इंडोर खेलों में कोई बड़े साधनों की जरूर नहीं होती है, कोई एक या इमली के बीच से भी काम चल जाता है, साथ हो, मुझे मालूम है, आज जब मैं यह बात कर रहा हूँ, कितने ही लोग अपने बचपन में लोट गए होगे, कितनों को ही अपने बचपन के दिन याद आ गए होगे, मैं यही कहूंगा कि उन दिनों को आप भूले क्यों है, उन खेलों को आप भूले क्यों है, मेरा घर के नाना, नानी, दादा, दादी, घर के भुजूर्गों से आग रहे हैं, कि नई पीडी में यह खेल आप अगर ट्रांस्पर नहीं करेंगे, तो कौन करेगा, जब ऑनलाइन पढ़ाई की बात आ रही है, तो बैलेंस बनाने के के लिए, ऑनलाइन खेल से मुक्ति पाने के लिए भी हमें ऐसे करना ही होगा, हमारी युवापीडी के लिए भी, हमारे स्टार्ट अप्स के लिए भी यहां एक नया अवसर है, और मजबूत अवसर है, हम भारत के पारंपारिक इंडोर गेम्स को नए और आकर्षक रूप म प्रस्तूत करें, उनसे जुड़ी चीजों को जुटाने वाले, सप्लाइ करने वाले स्टार्ट अप्स बहुत पॉप्लर हो जाएंगे, और हमें ये भी याद रखना है, हमारे भारतिय खेल भी तो लोकल है, और हम लोकल के लिए बोकल होने का प्रण पहले ही ले चुके है हमारे